Hello friends, welcome to our channel TOPPERS EDUCATION POINT. Welcome to our science series. हम एक साइंस सीरीज कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें हम CLASS 6 के NCERT साइंस के बुक को कंप्लीट कर रहे हैं। बाकी पहले के चैप्टर्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं और क्लास फिफ्थ भी हम कर चुके हैं और वो आपको प्लेलिस्ट में आप जाके वीडियोस को चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए इन चैप्टर्स को कंप्लीट कर रहे हैं जिससे बच्चों को जो है सारा ओवरऑल व्यू भी पता चल जाए और प्लस जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो कर सके और अपने टाइम को सेव कर सके। सो फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं chapter 10, that is motion and measurement of distances. इसमें क्या है, जो आपका बेसिक यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं कि इन्वेंशन कैसे हुआ, पहले पुराने के टाइम पे चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह कैसे लेके जाते थे, तो लोग क्या करते थे, अपनी पीठ पे ले जाते थे सामान को या फिर एनिमल्स का यूज़ करते थे। फिर बाद में इन्वेंशन हुआ किसका, व्हील का, पहिए का, जिसने जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट थे उसमें काफ़ी ज़्यादा क्या किया, चेंज किया। तो ये सारी चीज़ें क्या थी, इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की चीज़ों को ईजी बनाने में। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि स्टीम इंजन्स आने लगे, बोट्स, शिप्स, इन सब की हेल्प से क्या हुआ, धीरे धीरे डेवलपमेंट होने लगी और चीज़ें और ज़्यादा इजी होती गई। Story of transport, story of transport में यही सारी चीज़ें हैं कि ये जो है ये आपको क्या है, ये मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट दिखाए गए हैं कि लाइक पहले साइकिल थी, फिर एरोप्लेन, और ये सारी चीज़ें धीरे धीरे जैसे जैसे इनका इन्वेंशन होता गया, चीज़ें और ज़्यादा आसान होती गई, कम टाइम में लोग एक जगह से दूसरी जगह पे जाने लगे। Motorise boats and ships were used as the means of transport on water. जो मोटराइज्ड बोट्स होती हैं और शिप होते हैं उनकी हेल्प, वो क्या है, ये हमारे हैं means of transport. The early hundred of years of 1900 saw the development of aeroplanes. These were later improved to carry passengers and goods. Electric trains, monorails, supersonics and aeroplanes and spacecrafts are some of the contributions of 20th century. तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये electric train, monorail, supersonic aeroplanes, इन सबने भी जो है क्या है बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया है। और place them in the correct order from the earliest modes of transport to most. अब यहाँ पे देखिए कि हम जो है how wide is this desk, कि अगर आपको बोला जाए कि ये जो डेस्क है ये कितना चौड़ा है आपको बताना है, तो how did people know how far they have travelled, और लोगों को कैसे पता चलता है कि उन्हें कितना चलना है, तो कितना चलना है। जब हम कहीं पर भी जाते हैं तो उन्हें कैसे पता चलेगा कि उन्हें कितना चलना है और वो कैसे जाएँगे, तो उन्हें सबसे पहले उनके दिमाग में क्या चीज़ आती है कि हम डिस्टेंस चेक करते हैं कि कितना डिस्टेंस है, कि हम उसको बाइसिकल से कवर कर सकते हैं या फिर हम उसको बाय वॉक कवर कर सकते हैं या फिर हमें कोई बस, कार या ट्रेन ऐसा कुछ करना पड़ेगा। तो दैट मीन्स मेन चीज़ क्या है, आपको डिस्टेंस देखना पड़ेगा कि दोनों आपस में हैं कितना दूर, कितना हमें ट्रैवल करके जाना है। फिर हम उसी के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, चीज़ों को यूज़ करते हैं कि हमें किस चीज़ से ज़्यादा कंफर्ट रहेगा। यहीं पे ये चीज़ें वही लिखी हैं कि वॉक से करना है या बस लेनी है या ट्रेन लेनी है, शिप, एरोप्लेन।
वॉट जो भी चीज़ें हमें यूज़ करनी है। Sometimes there are object whose length और width we need to know. कई बार ऐसी ऑब्जेक्ट्स होती हैं जिनकी लेंथ और जो विड्थ होती है वो हमें लंबाई चौड़ाई उनको जानने की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए कि ये आपको डेस्क दिया और इसकी जो है आपको मेज़रमेंट करने के लिए बोला, तो अभी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, on the teacher suggestion they decided to measure the length of the desk, make a mark exactly in the middle of it, draw line to separate in the two halves. और इन्होंने टीचर के जो सजेशन से क्या किया, इसको मतलब मेज़र कर रहे हैं, उसको बीच में से हाफ डिवाइड भी कर रहे हैं वो। और जो बूझो और पहेली हैं वो गिल्ली डंडा खेलते थे अपने फ्रेंड्स के साथ, तो उन्होंने मेजरिंग के लिए वही चूज़ किया। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे एक डंडा लिया है और एक गिल्ली ली है, ठीक है। फिर ये जो मिड पॉइंट था और इसके इधर भी एक गिल्ली है और एक डंडा है यहाँ पे। तो ये क्या है, ये इक्वल इक्वल पार्ट में क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। तो the desk seems to having equal lengths of two danda lengths and two lengths of gilli. तो जो डेस्क कैसा दिख रहा है कि दो डंडे और दो गिल्ली की लेंथ के इक्वल है। तो draw a line in the middle of the desk leaves each of them happy with the half of the desk equal to the danda and gilli in length. तो हम क्या कर सकते हैं, बीच में से इसको ईजिली क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। और इसके बाद क्या करना है आपने, अगर आपको वापस से एक नया गिल्ली डंडा दे दिया जाए जिसकी लेंथ कुछ और है, तो अभी देखो यहाँ पे एक डंडे से मेज़र किया और यहाँ पे एक ही गिल्ली आ पा रही है और एक डंडा आ पा रहा है। तो इसका मतलब क्या कि जब हमने पहले नापा था तो दो डंडे और दो गिल्ली की लेंथ थी, और अभी हमने दोबारा सेकेंड टाइम मेज़र किया तो एक डंडा और एक गिल्ली की, दो डंडे और एक ही गिल्ली की लेंथ के बराबर आ रहा है। तो ऐसे क्या होता है, इस तरीके से अगर दो अलग-अलग लोग चीज़ों को मेज़र कर रहे हैं तो चीज़ें इक्वल नहीं पता चलती हमें कि आखिर है कितनी, दोनों बार क्या आई मेज़र अलग-अलग आई। One thing they could do is to take a small length of string and mark two points on it. This will be a string length. और हम और क्या कर सकते हैं, देखो इससे तो क्या हो जाएगी, एरर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे कुछ लेंथ आ रही है और सेकंड में कुछ और आ रही है, तो इससे क्या है हमें एरर के चांसेस हैं। सेकंड और हम क्या कर सकते हैं, स्ट्रिंग से कर सकते हैं, किसी धागे से नाप सकते हैं। देखो जैसे इसने किया है तो इसने पहले टोटल लिया फिर उसको हाफ हाफ करके भी देख सकते हैं। तो ये, ये क्या कर रहे हैं, measuring the length of the desk with the string length. तो धागे की लेंथ से उसको डेस्क को क्या कर रहा है, मेज़र कर रहा है। तो जब तक जो स्टैंडर्ड जो है स्केल्स नहीं थे, स्टैंडर्ड यूनिट्स नहीं थी, तब तक लोग ऐसे ही नापते थे, कोई हाथ से नाप रहा है, कोई फुट से नाप रहा है, तो इस तरीके से चीज़ों को नापा जाता था। तो आप भी चीज़ों को मेज़र करके देखेंगे, the tailor needs to measure the length of the cloth to know if It is enough to stitch a kurta. A carpenter needs to measure the height and width of cupboard to know how much wood he would need to make its door. जब कारपेंटर होता है या टेलर होता है, जब कारपेंटर को कोई भी अगर अलमीरा वगैरह बनानी है तो उसको क्या हाइट और विड्थ की ज़रूरत पड़ेगी मेज़र करने की। जब टेलर कुर्ता स्टिच कर रहा है तो उसको कपड़ा कितना लगेगा, उसके लिए उसको हाइट विड्थ की और कपड़े को मेज़र करने की नीड पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, हमें बेसिकली क्या कि किसी चीज़ को नापने के लिए हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, चीज़ों को मेज़रमेंट करनी पड़ेगी किस चीज़ में किसका कितनी ज़रूरत पड़ रही है। तो और ये जो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं, how long is this room, how wide is this desk, how far is it from Delhi to Lucknow, कि लखनऊ और दिल्ली में कितना डिस्टेंस है, मून और अर्थ में कितना डिस्टेंस है। तो इन सब का क्वेश्चन का मतलब क्या है कि ये सारे जो है डिस्टेंस जो है वो पता करना चाहते हैं कि दो प्लेसेस के बीच में डिस्टेंस कितना है। The two places may be close enough like the two ends of a table और they may be far apart like Jammu and Kanyakumari. तो दो चीज़ें जिनको हमें नापना है वो हो सकता है पास पास हो, जैसे कि इस टेबल में थे, दो टेबल के दोनों एंड क्या है पास में है तो हम इजीली मेज़र कर सकते हैं। और दो चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं जैसे जम्मू और कन्याकुमारी का डिस्टेंस अगर आपने मेज़र करना है तो अब इसको तो आप थ्रेड से नहीं नाप सकते ना, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इनके लिए हमारे पास कुछ और मेज़रमेंट्स होती हैं जिनमें हम लॉन्ग डिस्टेंस को क्या करते हैं मापते हैं। यहाँ पे हम कुछ मेज़रमेंट्स देखेंगे, some measurements. Work in group, यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना फुट यूज़ करना है as a unit of length. Measure the length, the breadth of the classroom. If it is possible that while measuring these you may find some part remains to be measured. अब देखिए यहाँ पे आप अलग-अलग स्टूडेंट्स लेंगे, लेंथ ऑफ द क्लासरूम लेंगे और विड्थ ऑफ द क्लासरूम। तो आप जब अपने फुट से मेज़र करेंगे तो आप देखेंगे कि सबकी क्या क्या आ रही है, अलग-अलग आ रही है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक टेबल को आप मेज़र कर रहे हैं एक्टिविटी नंबर टू में, इसको हम बोलते हैं हैंड स्पैन। ठीक है, क्या बोलते हैं, हैंड स्पैन। ये जो शेप दिखाई गई है ना एक हाथ से आपकी ये फिंगर, मिडिल फिंगर तक ऐसे जो पूरा लास्ट ये कॉर्नर वाले फिंगर से नापते हैं थंब से, तो हम बोलते हैं हैंड स्पैन। तो अभी इससे आपको करना है कि कितने हैंड स्पैन में आ रहा है। We see that measurement means the comparison of an unknown quantity with some known quantity. This is this known fixed quantity is called a unit. अब देखिए यहाँ पे क्या था, विड्थ ऑफ टेबल दिया था, who measure the width of table, कौन मेजर कर रहा है, और नंबर ऑफ हैंड स्पैन। अब अगर उसी को कोई एक बड़ा मेजर करेगा उसी टेबल को, तो उसके हाथ में क्या आएगा, डिफरेंस आएगा। उसी को कोई एक बच्चा कर रहा है तो उसके हाथ में क्या आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, तो इन चीज़ों से क्या होती थी, थोड़ी सी प्रॉब्लम होती थी कि सबको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आती थी कि कोई किसी ने नापा तो कुछ आ रहा है, किसी ने नापा तो कुछ आ रहा है। सो मेजरमेंट मीन्स क्या होता है, measurement means the comparison of an unknown quantity, comparison unknown quantity का विद सम नोन क्वांटिटी, कुछ नोन क्वांटिटी के साथ। This fixed quantity is called a unit, और इस फिक्स्ड क्वांटिटी को हम क्या बोलते थे, यूनिट।
और the result of a measurement is expressed in two parts और जो मेज़रमेंट होते हैं उसको हम हमेशा दो पार्ट्स में एक्सप्रेस करते हैं। किस किसमें? पहला पार्ट होता है हमारा नंबर का और सेकेंड पार्ट होता है यूनिट ऑफ द मेज़रमेंट. मतलब जो भी कुछ मेज़रमेंट की कुछ ना कुछ तो यूनिट होगी। जैसे मान लीजिए अगर हम ट्वेल्व फुट, अगर हमने बारह कदम चल के हमने किसी चीज़ को नापा तो बारह क्या है, ट्वेल्व क्या है, नंबर है, और ट्वेल्व क्या है, number. And foot, foot length, अगर हमने फुट की लेंथ से नापा है तो foot length is the unit. तो इस तरीके से क्या होती है दो चीज़ें। Are all the measurement for the room using everybody's foot equal, कि क्या जो सबने फुट से अपना क्लासरूम का मेजरमेंट।